नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देखना शुरू कर चुके हैं Madhya Pradesh की महाडिबेट। मैं हूं अपर्णा मौजम। आज बात प्राइवेट स्कूलों की। एमपी में प्राइवेट स्कूलों की मनमानी पर रोक नहीं लग पा रही है। बार बार निर्देश और सख्ती के बाद भी स्कूल हैं कि मानते ही नहीं। jabalpur और ग्वालियर में निजी स्कूल पर प्रशासन की सख्ती के बाद भी मनमानी रुकने का नाम नहीं ले रही है। अभिभावकों की शिकायत के बाद फीस बढ़ोतरी के मामले में जांच की गई, शिकायत को सही पाया गया और प्रशासन की ओर से मामले में बड़ी कार्रवाई की गई है। jabalpur में 11 स्कूलों के खिलाफ मामला दर्ज कराया गया, तो वहीं ग्वालियर में भी 3 स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। तो ये एक्शन हुआ है और इस एक्शन के बाद प्रदेश में हड़कंप मच गया है। लगातार आपको बता दें कि प्राइवेट स्कूल मनमानी कर रहे हैं, कभी फीस के नाम पर, कभी बदली हुई यूनिफॉर्म के नाम पर और कभी बदले हुए सिलेबस के नाम पर। स्कूल या दुकान, अभिभावक परेशान, निजी स्कूलों का खेल, मनमानी पर कब नकेल।
जो ग्यारह स्कूलों में जो आंकड़ा निकल के आया है, जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के आधार पर, वो इक्यासी करोड़ तीस लाख का है। इक्यासी करोड़ तीस लाख रुपए की जो फीस है वो अवैधानिक तौर से, अनधिकृत तौर से वसूल की गई। उसको रिटर्न करने के हमने आदेश कर दिए, साथ साथ बाईस लाख रुपए की पेनल्टी भी इम्पोज की है उसको।
11 पर एफआईआर, अनगिनत हैं किरदार।
कलेक्टर साहब और शिक्षा विभाग के यहाँ से प्रतिवेदन मिला था। उसके आधार पे नौ थानों में ग्यारह एफआईआर की गई हैं, जिसमें बीस आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया गया है। देखिए, कुछ और आरोपी चिन्हित हैं, उनको जल्दी गिरफ्तार किया जाएगा।
स्कूल हैं कि मानते नहीं।
बहुत सारे स्कूल पे और उसका नेक्सस जो था, जो दुकान, जो किताबें विक्रय करते हैं, ड्रेस करते हैं, उस नेक्सस को ध्वस्त किया है, उनके ऊपर कार्रवाई की है। ये हमारे डॉक्टर मोहन यादव जी की सरकार है।
भारतीय जनता पार्टी और उसके शासन ने लगातार जिस तरीके से Madhya Pradesh में छात्रों के भविष्य को अंधकार में डाला है, ये जग जाहिर है।
jabalpur और ग्वालियर में निजी स्कूलों की मनमानी पर कार्रवाई की गई, लेकिन प्रदेश में और भी स्कूल हैं जिनकी मनमानी अभिभावकों पर भारी पड़ रही है। क्या jabalpur और ग्वालियर की कार्रवाई काफी है? प्रशासन को इस तरह की कार्रवाई प्रदेश भर में करने की आवश्यकता है, क्योंकि निजी स्कूल हैं कि मानते नहीं। आज Madhya Pradesh की महाडिबेट में इसी पर करेंगे चर्चा।
दो स्कूलों पर कार्रवाई हुई और उसके बाद प्रदेश में हड़कंप मच गया। लेकिन सवाल यह है कि आखिर निजी स्कूलों की मनमानी पर नकेल लग क्यों नहीं पा रही है? तमाम एक्शन, सख्ती, उसके बावजूद भी प्राइवेट जो स्कूल हैं उनका एक एटीट्यूड ही अलग है, वो बेखौफ हैं, मनमानी फीस वसूल रहे हैं। आज महा डिबेट में चर्चा इसी पर करेंगे, लेकिन महा डिबेट किन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी, सवाल देख लेते हैं। पहला सवाल रहेगा, निजी स्कूलों की मनमानी पर आखिरकार कब नकेल पूरी तरह से लग पाएगी? दूसरा सवाल रहेगा, नियम कानून लेकिन उसके बावजूद भी क्यों बने हुए हैं ये स्कूल बेखौफ? तीसरा और आखिरी खेल रहेगा, सवाल रहेगा, वसूली का खेल पर्दे के पीछे कितने किरदार हैं? क्या जो कार्रवाई होती है उसमें जो अहम किरदार होते हैं, असली किरदार होते हैं, क्या वो पीछे छूट जाते हैं और यही वजह है कि खेल वापस से शुरू हो जाता है क्या? इन सवालों के इर्द गिर्द आज रहेगी Madhya Pradesh की महा डिबेट। खास मेहमान जो है मेरे साथ जुड़ चुके हैं जुड़ चुके हैं बीजेपी प्रवक्ता है मिलन भार्गव, साथ ही कांग्रेस के प्रवक्ता है विवेक त्रिपाठी और शिक्षाविद भी जुड़ेंगे हमारे साथ थोड़ी देर में। मनीष शर्मा जी हैं, अध्यक्ष हैं अभिभावक उपभोक्ता संगठन के, अध्यक्ष हैं प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के अजीत सिंह जी भी। आप सभी के साथ इस चर्चा की शुरुआत करेंगे। बहुत सभी स्वागत है आप सभी का ही। लेकिन सबसे पहला सवाल मनीष जी आपसे रहेगा मेरा, बीइंग अ पेरेंट किस तरह की दिक्कतें आती हैं इन प्राइवेट स्कूल की मनमानी के चलते, और जो ये पूरी कार्रवाई अब हुई है यहाँ पर ग्वालियर और जबलपुर में, उसमें क्या आपके संगठन की भूमिका क्या रही और किस तरह से मनमानी इन स्कूलों की देखने को मिलती है?
जी, वर्ष 2009 में सबसे पहले हमने पूरे Madhya Pradesh में निजी स्कूलों की मनमानी के खिलाफ आवाज़ उठाई थी नागरिक उपभोक्ता मार्गदर्शक मंच के माध्यम से। फिर जब अभिभावक जुड़े तो हमने फिर अपना एक नया संगठन बनाया जो अभिभावक उपभोक्ता संगठन है 2012 में। 2012 से सतत हम लोग लगातार, सिर्फ कोरोना काल छोड़ दीजिए, उसको छोड़कर हम लोग लगातार 10 वर्षों से मांग करते रहे कि निजी स्कूलों की फीस को नियंत्रित किया जाए प्लीज, क्योंकि लगातार बहुत बढ़ी है। कभी हुआ करता था जहां 40-45 रुपए फीस लगती थी, आज वो साढ़े चार हजार रुपये तक पहुंचा दी गई है हमारे देखे हुए। सबसे दुर्भाग्य की बात यह थी कि 6 से 7 जनहित याचिकाएं दायर की गई थी अलग-अलग मुद्दे पे। माननीय उच्च न्यायालय ने बार-बार निर्देशित किया था सरकार को कि कार्रवाई करे, कार्रवाई करे, कानून बनाए। तब जाकर 2017 में वर्तमान जो समय सरकार थी उन्होंने निजी स्कूलों की फीस विनियमन और संचालन के नियम लागू किए। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह थी कि उसको भी लागू होने में 5 साल लग गए। तिरपन जिलों में से अभी केवल 2 ही जिलों में ज़्यादातर सुनने में आ रहा है, जैसे हमारे जबलपुर में और ग्वालियर में, जहां पर इसको इम्प्लीमेंट किया गया। तो सबसे बड़ी बात थी कि इच्छा शक्ति की कमी थी प्रशासन में। कानून तो बन चुका था, अधिकार थे कलेक्टर को, कलेक्टर लोग ही इसको, जबकि बार-बार शिकायतें हो रही थी न्यूज़पेपर में, मीडिया में बार-बार ये चीज़ें आती थी, खासकर अप्रैल से लेके जुलाई अगस्त तक बार-बार इस चीज़ को उठाया जाता था, लेकिन संज्ञान नहीं ले रहे थे।
हम्म।
कम से कम 60 ज्ञापन दिए हम लोगों ने। अब जाकर प्रशासन जागा है और बहुत साधुवाद है कम से कम जबलपुर के कलेक्टर को कि उसने माफिया तंत्र के आगे जो शिक्षा का बन गया झुका नहीं और कार्रवाई करके एक मिसाल पेश की हमारे पूरे देश में।
देर से ही सही लेकिन दुरुस्त आए हैं, ये कह रहे हैं मनीष शर्मा जी। लेकिन अजीत सिंह जी, क्योंकि प्राइवेट स्कूल का भी यहाँ पर उनका भी पक्ष जानना होगा अगर हम निष्पक्ष वार्ता की बात करते हैं। आप बताइए कि क्यों ना ऐसे स्कूलों पर कार्रवाई की जाए जो मनमाने तरीके से फीस वसूलते हैं, कभी यूनिफॉर्म हर साल बदल देते हैं, कभी बुक्स चेंज कर देते हैं। अजीत सिंह जी।
जी, आपकी आवाज़ नहीं आ रही थी, फिर से एक बार बोलें।
सर सवाल, सर मेरा सवाल आपसे ये था कि जो ये कार्रवाई हुई है, सबसे पहले तो आपकी एसोसिएशन उस कार्रवाई को लेकर क्या सोचती है, और दूसरा सवाल ये है कि आखिरकार इस मनमाने तरीके पर नकेल लगाई क्यों ना जाए, क्या है स्कूलों का भी पक्ष इस पूरे मामले को लेकर?
देखिए, जो फीस की व्यवस्था है तो उसमें शिक्षा विभाग द्वारा निर्धारित किया गया है कि 10% फीस विद्यालय बढ़ा सकता है।
हम्म।
इससे ज़्यादा अगर बढ़ाना हो, इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ और काम करना हो तो विभाग से परमिशन ले, और जो परमिशन बिना लिए फीस बढ़ाए हैं निश्चित रूप से उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और हम उन स्कूलों के साथ नहीं हैं, लेकिन जहाँ तक फीस की बात है, ये फीस तो अब हमसे भी इतनी फीस वसूली जाती है कि हम Madhya Pradesh के जो एमपी बोर्ड के स्कूल हैं, 83 करोड़ तिरासी करोड़ रुपए हम हर साल शिक्षा विभाग को देते हैं अपना स्कूल चलाने के लिए विभिन्न फीसों के नाम पर। तो हम ये चाहते हैं कि जो शिक्षा जैसा पवित्र कार्य है उसमें लेन देन ना हो। पहली से आठवीं की जो शिक्षा है जी, पहली से आठवीं की जो शिक्षा है उसमें निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है और उसमें हमें आठ हज़ार रुपये हर साल देना पड़ता है मान्यता के नाम पर।
नहीं, लेकिन एक बात अजीत जी, हम्म, दस परसेंट फीस
उसमें परीक्षा फीस हमें नहीं लेना चाहिए। हम मार्कशीट के नाम पर शिक्षा विभाग हमसे पैसे वसूलता है, तो अगर हमसे वसूली होगी तो हम भी कहीं न कहीं से तो करेंगे।
नहीं तो ये ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि चेन है, आपको देना पड़ता है, आपकी जेब खाली होती तो खाली जेब लेकर तो चलेंगे नहीं, जेब को भरेंगे ही।
हाँ, लेकिन
लेकिन मेरा सवाल ये है कि 10% जो स्कूल की फीस बढ़ाए जाने का नियम है उसको लेकर तो शिकायत ही नहीं है ना, तो क्या ये रास्ता, क्योंकि आप कह रहे हैं कि आपकी भी जेब खाली हो रही है तो जेब भरने के लिए रास्ता ढूंढा गया है क्या कि किताबें हर साल बदलवा दो और यूनिफॉर्म चेंज करवा दो, क्या ये वो रास्ता है?
जी नहीं नहीं, आप, आप देखिए, जैसे आप किताब बदलने की बात कर रहे हैं, आप सीएम राइज स्कूल उठा के देख लीजिए, दो हजार पिचासी रुपए की किताब सीएम राइज स्कूल बच्चों को बेच रहा है, वहाँ कोई सवाल नहीं है।
हम्म।
हाँ, अगर कोई किताब प्रिंट रेट से ज़्यादा बिकती है तो उसमें स्कूल संचालक पर सौ परसेंट कार्रवाई होनी चाहिए। और मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि 20 पेज की किताबें दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये की आती हैं। तो शासन प्रशासन को पहले उन प्रेसों को रोकना चाहिए।
ठीक है, समझ गई मैं आपकी बात, समझ गई कि आपका आपका ये कहना है कि स्कूलों का भी अपना कंसर्न है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है।
शिक्षा विभाग समय पर कॉपी किताब उपलब्ध कराए।
डॉक्टर वंदना मिश्रा शिक्षाविद हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। डॉक्टर वंदना, मैं नहीं चाहती कि ये डिबेट पॉलिटिकल हो जाए, क्योंकि ये समाज के हर वर्ग को प्रभावित करने वाली डिबेट है, इसलिए मैं अपने पॉलिटिकल गेस्ट के पास आखिर में जाना चाहती हूँ। सवाल मैम मेरा ये है, आपने सुना एसोसिएशन का क्या कहना है, उससे पहले अभिभावकों की जो चिंता है वो तो जग जाहिर है। जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो मेरे बड़े भाई की किताबें मैंने पढ़ी हैं और मेरी किताबें बाद में किसी और छोटे भाई बहन कजन को गई होंगी। यूनिफॉर्म का ये सर्कल भी हमने अपने घर परिवार में देखा है, इससे आप भी वाकिफ हैं, मैं भी वाकिफ हूँ, बहुत सारे लोग भी वाकिफ होंगे। लेकिन अब जो ये प्राइवेट स्कूल की मनमानी है, सबसे बड़ा कारण उसके पीछे आपको क्या लगता है? क्या वो विल पावर का कम होना, विल पावर का नहीं होना है, या फिर कमीशन खोरी का जो चक्र है उसमें सभी का शामिल होना है?
देखिए, शामिल होना भी एक है, वो भी हम मान सकते हैं, लेकिन ये जैसे हम पढ़ते थे, अपने भाई बहन की किताबें पढ़ते रहते तो परिवर्तन तो ज़रूरी है। एकदम पुराना तो हम नहीं पढ़ सकते, नया हमें चाहिए कुछ ना कुछ। और जब परिवर्तन आ रहा है, समाज बदल रहा है, प्रकृति बदल रही है, पर्यावरण बदल रहा है, तो पुस्तकों में भी परिवर्तन तो आएगा, ये तो निश्चित है। लेकिन ये हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम शिक्षा जो है एक व्यवसाय नहीं है, और शासन भी 10% फीस बढ़ाने की मंजूरी भी देती है, तो उसको भी हम ध्यान रखें। अब यहाँ सवाल है कि शासन पैसा लेता है या विभाग पैसा वसूलता है, तो वसूलता नहीं है, उसकी जिम्मेदारी तो आपको दी गई, उतना तो मानक निर्धारित किए गए हैं आपके पास। इससे ज़्यादा मनमाने जो विभिन्न कार्यक्रमों में, विभिन्न पुस्तकों में, गणवेश में या कई और चीज़ों के लिए जो पैसा वसूला जाता है, निश्चित तौर पर ये गलत है, ये समाज को सही दिशा नहीं दे सकता और समाज में इसमें परिवर्तन होना चाहिए।
मैम परिवर्तन होना चाहिए, लेकिन हर साल बुक का बदल जाना, हर साल यूनिफॉर्म के कलर में चेंज हो जाना।
इस तरह की फीस की मनमानी नहीं होना चाहिए। जब मान बिल बुक का हर साल बदल, ये बिल्कुल बिल्कुल गलत है। यूनिफॉर्म को बदलने का कोई मतलब ही नहीं है। हाँ, बुक में संशोधन होता है, परिवर्तन होते हैं तो बुक में, लेकिन वो भी पाँच वर्ष में दो एकदम हर साल तो परिवर्तन नहीं किया जा सकता कि उसके आधार पे आपको पैसा बढ़ाना पड़े। तो हर साल पुस्तकों में भी परिवर्तन करना उचित प्रतीत नहीं होता।
जी विवेक त्रिपाठी जी,
तो निश्चित तौर पर ये मनमानी है और इस पर भी, इस पर तो रोक लगा ही जाना चाहिए।
ठीक है, कमीशन खोरी के इस चक्र में कहा जाता है कि इससे कोई अछूता नहीं है।
जी।
क्या आप देख पा रहे हैं कि प्राइवेट स्कूलों की मनमानी पर किस तरह से रोक लगाई जा सके, ताकि हम नहीं चाह रहे कि प्राइवेट स्कूल जो है उनका कुछ अहित हो, लेकिन जो अभिभावक है जो बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए भेज पा रहा है, कम से कम उन पर ना गाज गिरे। जो अफोर्ड कर पा रहे हो तो शिकायत करने का समय भी नहीं निकाल पाते, लेकिन शिकायत वही लोग कर रहे हैं जिनके लिए मुश्किल होता है।
देखिए अपर्णा जी, निश्चित ही जिस तरीके से Madhya Pradesh की शिक्षा व्यवस्था शिक्षा माफियाओं के हाथ में है, ये पूरा का पूरा एक गोरख धंधा है और जिसमें मैं समझता हूँ Madhya Pradesh का हर एक अभिभावक इससे पीड़ित होगा। अपर्णा जी, सबसे पहले तो मैं बधाई देना चाहता हूँ कि जो jabalpur ग्वालियर में कार्रवाई हुई है वो स्वागत योग्य है और उससे प्रेरणा लेते हुए Madhya Pradesh के अन्य कलेक्टरों को भी अपनी कुंभकर्णी नींद से बाहर निकलना चाहिए और जो आम जनता को समस्या हो रही है इस समस्या को मद्देनजर रखते हुए शिक्षा माफियाओं के इस रैकेट को तोड़ने के लिए प्रयास उठाने चाहिए। अब जिस तरीके से आप देख रहे हैं, मेरी बेटी खुद अभी के जी वन से के जी टू में आई है, उसकी जो फीस होती है अपर्णा जी, आप आ, मतलब आश्चर्य की बात है कि साल हमने फर्स्ट से लेके बारहवीं तक की जो पढ़ाई करी है उतनी फीस अकेली मैंने अभी के जी टू में दी। अभी आपने जिस तरीके से कहा कि हमने बहन भाइयों में किताबों का बंटवारा होता था, मेरी छोटी बहन ने मेरी किताबों से पढ़ाई की है, परंतु दुर्भाग्य कि मेरी बड़ी बेटी अपनी छोटी छोटी बहन को किताबें देती है तो वो किताबें मान्य ही नहीं है। एक एक साल में जिस तरीके से किताबों को बदला जा रहा है, अब के जी वन में A for apple B for ball तो सभी किताबों में वही पढ़ाया जाएगा ना, किताबों में कलर में परिवर्तन कर देना और जिस तरीके से शिक्षा माफियाओं ने इसको कमाई का जरिया बना लिया है, जो आदमी इसको अफोर्ड कर सकता है वहां तक तो ठीक है, पर गरीबों की स्थिति बहुत ज़्यादा इसमें खराब हो चुकी है। शिक्षा माफियाओं के इशारे पे स्कूल ड्रेस बेच रहे हैं, किताबें बेच रहे हैं और सबसे बड़ी बात गुणवत्ताहीन शिक्षा दे रहे हैं। आज हमें यह भी जानने की आवश्यकता है कि हमारे बच्चों को स्कूल में पढ़ा कौन रहा है। फैकल्टीज का भी एक बहुत बड़ा खेल है, अनट्रेंड फैकल्टीज आज स्कूलों में शिक्षा दे रहे हैं छात्रों को, जिनके बारे में किसी भी पोर्टल पे कोई जानकारी नहीं है। मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं, हर जिले में जिला शिक्षा अधिकारी होता है, वो क्यों नहीं सिलेबस को घोषित करता है?
हम्म।
स्कूल अपने मन से सिलेबस क्यों बनाते हैं? अगर सरकार की इच्छा शक्ति हो तो हर जिले में, हर, पूरे Madhya Pradesh में के जी वन, के जी टू और हर क्लास का सिलेबस सरकार डिसाइड करे कि एक ही सिलेबस होगा और पूरे Madhya Pradesh में, चाहे वो एमपी बोर्ड के अलग सिलेबस हो, सीबीएसई का अलग सिलेबस हो, और एक सिलेबस को पांच साल तक बदला नहीं जाएगा अगर कुछ विशेष उसमें ना जोड़ना हो तो। मैं समझता हूं अगर इस पर आज अंकुश नहीं लगाया गया तो जो गरीब बच्चा है, जो गरीब वो वर्ग से आता है, वो कहीं ना कहीं शिक्षा को छोड़ देगा।
जी। हम्म।
हमारी सरकार में, यूपीए सरकार में जब हम केंद्र में थे, हमने RT, right to education bill लाए थे कि हर एक बच्चे को उसके शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए। Madhya Pradesh में उस एक्ट का खुलेआम दुरुपयोग किया जा रहा है। आज उसमें स्पष्ट रूप से लिखा था कि गरीब तबके के छात्रों को आपको निःशुल्क शिक्षा देनी है। प्राइवेट स्कूल उस एक्ट का दुरुपयोग करते हैं, गरीबों को अन्य भार देते हैं कि अदर एक्टिविटीज के नाम पे उनसे जो फीस वसूली जाती है, तो गरीब बच्चा कहीं ना कहीं अच्छे स्कूलों से शिक्षा अर्जित करने में वंचित रह जाता है।
ठीक है।
शिक्षा माफिया जिस तरीके से हर साल किताबों
मिलन भार्गव जी, यहाँ पर सीधा सीधा ये कहा जा रहा है कि jabalpur और ग्वालियर में तो कार्रवाई हो गई, लेकिन पूरे Madhya Pradesh के जो अभिभावक हैं उन्हें राहत कैसे मिलेगी?
<coughs>
आवाज़ नहीं आ रही।
मिलन जी, आप सुन नहीं पाए मुझे?
जी अपर्णा जी, अपर्णा जी, आपकी आवाज़ नहीं आई तकनीकी रूप से।
जी जी सर, विवेक जी को सुन पाए कि नहीं सुन पाए?
जी प्रश्न करें आप। बिल्कुल विवेक जी मेरे समक्ष ही बैठे हैं, पास में ही बैठे हैं, मैंने उनकी बातों को सुना।
जी, ये शिक्षा माफियाओं को लेकर, कमीशन खोरी के चक्र को लेकर और कैसे नकेल कसी जाएगी, क्या है आपकी सरकार की नीति?
देखिए जो देखिए माननीय मुख्यमंत्री मोहन यादव जी के सख्त निर्देश हैं। आप याद करिए एक अप्रैल के दिन जब माननीय मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में विषय आया कि कुछ निजी स्कूल और फीस के माध्यम से और किताबों के माध्यम से अभिभावकों को परेशान कर रहे हैं, आर्थिक रूप से चोट पहुंचा रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी के सख्त निर्देश के बाद आपने देखा भोपाल हो या अन्य शहर हो, सब में कार्रवाई करते हुए कुछ किताब वालों को, दुकानों को भी सील किया गया, स्कूलों पे भी कार्रवाई की, दो-दो लाख का जुर्माने भी लगाए गए। और आज जिस प्रकार से jabalpur कलेक्टर के द्वारा जिस कॉकस को तोड़ के इक्यासी करोड़ रुपए की वसूली की और जो आपराधिक मामले इन स्कूलों पर दर्ज किए, जो इसकी आड़ में, शिक्षा की आड़ में जनता को लूटने का काम कर रहे थे, माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के बाद जो कार्रवाई हुई है, ये देश के इतिहास में सबसे बड़ी कार्रवाई है और ये नज़ीर बनेगी। आप देखिएगा आने वाले समय में इस कॉकस को तोड़ा जाएगा और अच्छी बेहतर शिक्षा Madhya Pradesh में लोगों को उपलब्ध हो और एक तय मापदंड के आधार पर हो, इस तरह प्रयास सरकार कर रही है और करती हुई दिखाई दे रही है। वो आप अभी देख रहे थे कांग्रेस के लोग राजनीति से बाज नहीं आते। ये कार्रवाई भी सरकार ने की और सरकार के निर्देश पर भी, माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर हुई, लेकिन उसमें भी माफिया शब्द, देखिए जब जब इस प्रदेश में माफियाओं पे कार्रवाई हुई है तो आवाज कांग्रेस की तरफ से आई है, इनको दुख होता है, इनको दर्द होता है, इनके नेता ही विरोध करते दिखाई देते हैं। चाहे किसी भी वर्ग का माफिया हो उसके समक्ष खड़े रहते हैं। आज जब जांच होगी तो आप देखिएगा माफियाओं, इन्हीं माफियाओं से साठगांठ करते हुए इनके नेता दिखाई देंगे। लगातार इस देश में शिक्षा का पतन, मेकाले की शिक्षा पद्धति को लागू करने के लिए जो जतन कांग्रेस पार्टी ने की है और इस देश को गुलामी की तरफ बढ़ बांधे रखा, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में नई शिक्षा नीति आई है जो देश की भारतीय संस्कृति को लेकर चलने वाली है। आज शिक्षा नीति लागू देश में धीरे धीरे क्रमशः हो रही है। अभी आप हमारे भाई कह रहे थे कि साहब एक सा सिलेबस क्यों नहीं है? अरे भैया सीबीएसई में एनसीईआरटी का किताबों का अनिवार्य रूप से शामिल करना और करवाया जाना शुरू हो चुका है, हो भी गया है। और जो स्कूल नहीं मानना उन पर ही कार्रवाई हो रही है। ये जो आपराधिक मामले दर्ज हुए हैं ना जिन निजी स्कूलों में, ये वही लोग हैं जो इनको नियम और कानून को नहीं मान रहे थे। और भी आपकी नजर में हो तो आपका ही तो काम है विपक्ष का कि आप लाइए तो, लेकिन राजनीति करेंगे इसमें भी। ये माननीय मुख्यमंत्री जी की कार्यशैली है और आप देखिएगा ये तो नज़ीर बनकर आने वाले समय में और भी जितनी भी शिकायत आएंगी, सारे अभिभावकों के साथ ये सरकार खड़ी हुई है, निजी स्कूलों के साथ भी अन्याय ना हो और वो सख्ती के साथ नियम के साथ चलें, इस बात का भी विशेष ध्यान रखा जाए।
जी ठीक है, अन्याय किसी के साथ ना हो जाहिर तौर पर, लेकिन यहाँ पे वंदना जी ने बहुत अच्छी बात बोली कि जो प्राइवेट स्कूल भी है ना, तो वो बिजनेस करने के इरादे से नहीं आए इस फील्ड में। वो जानते थे कि यहाँ पर क्या उनको कितना वो हासिल कर पाएंगे और कितना उनको देना ही होगा। मनीष जी आपकी बात पर कुछ कहना चाह रहे हैं। जी मनीष जी बोलिए।
जी, मैं कुछ आंकड़ों की बात रखना चाहूँगा, इससे स्थिति बहुत स्पष्ट होगी। सबसे पहली बात तो यह है कि निजी स्कूल में जो एडमिशन की प्रक्रिया है वो फरवरी में चालू हो जाती है और चार महीने में केवल चार या पाँच जिलों में कलेक्टर द्वारा अपने व्हाट्सएप नंबर जारी करना, इसका मतलब यह है कि जो एक्ट है वो पूरी तरीके से अभी प्रदेश में इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है। केवल चार पाँच छः जिलों में हमको सुनने में आया कि ड्रेसेस को लेकर, स्कूल की बुक्स को लेकर और अपने फीस को लेकर तो केवल जबलपुर ग्वालियर में ही मामला सामने आया। जहाँ पेरेंट्स, ऐसा नहीं है पेरेंट्स शिकायत नहीं कर रहे, हर जिले में, मैंने तो हर जिले में मेरे कॉन्टैक्ट्स हैं, क्योंकि मैंने संगठन प्रदेश स्तर पर बनाया था तो हर जिले में बहुत सारी शिकायतें हुई, लेकिन जागृत हुए केवल दो जिले के कलेक्टर। तो मतलब शासन प्रशासन ने आदेश जारी करके केवल कलेक्टर्स पर छोड़ दिया कि आपको करना तो करिए, कोई फीडबैक नहीं लिया। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि 11 स्कूलों पे जो कार्रवाई हुई है, एफआईआर हुई है, उसमें लगभग 21,000 बच्चों से इक्यासी करोड़ 30 लाख रुपए अतिरिक्त वसूले गए। इसके अलावा एक हज़ार सैंतीस स्कूल और है जो सर्विलेंस में है, जिसमें चौबीस दो सौ चालीस करोड़ रुपए का ये मामला सामने आ रहा है। अब केवल कार्रवाई जो अभी तक की गई है वो ये की गई है इनके द्वारा कि आईपीसी की धारा 420 यानी फ्रॉड और 471 मतलब कूट रचित दस्तावेज, इसके तहत कार्रवाई की गई। कायदे से जो अभी निजी स्कूल के फीस विनियमन और संचालन स्कूलों का, उसका जो एक्ट है 2017, उसके जो प्रावधान है उसका पूरी तरीके से अभी भी पालन नहीं किया जा रहा। यही वजह है कि अभी निजी स्कूलों में किसी प्रकार का कोई भय नहीं है, क्योंकि जिस दिन कठोरता से कार्रवाई चालू की जाएगी पूरे प्रदेश में एक साथ, उस दिन आपको इसका परिणाम सही दिखाई देगा, अभिभावकों को वास्तविक उसमें रिलीफ मिलेगा।
जी, जितनी कार्रवाई होनी चाहिए थी उस स्तर पर नहीं हुई है, सिर्फ आदेश जारी कर दिया गया, आप ये कहना चाह रहे हैं। विवेक जी, आप भी बीच में कुछ कहना चाह रहे थे, बताइए।
देखिए, जिस तरीके से मिलन भाई पूरे विषय का राजनीतिकरण कर रहे हैं, वो अपनी वाहवाही लूट रहे हैं, तो इनसे मैं पूछना चाहता हूँ, सबसे पहले तो आपने जो एनसीईआरटी का जिक्र किया, अपने ही घर में जाके बच्चे की किताब देखिए, एनसीईआरटी की कितनी किताबों को स्कूल में पढ़ाया जा रहा है। और कार्रवाई उज्जैन में, मुख्यमंत्री महोदय का गृह जिला है, उज्जैन में क्या कार्रवाई हुई है, भोपाल में क्या कार्रवाई हुई है, भोपाल में दिखावे की कार्रवाई हुई है। फरवरी में जब रिजल्ट आने के बाद में आपको सिलेबस बच्चों को पकड़ा दिया जाता है तो उसकी खरीदी तो मार्च में शुरू हो जाती है।
अपर्णा
आप अप्रैल में एक करोड़ रुपए की जो किताबें बेच चुका है जो दुकानदार, उस पर दो लाख रुपए का जुर्माना कर रहे हैं, वो भी जुर्माना जमा नहीं कर रहा, उसको लेके वो कोर्ट चला गया। तो निश्चित ही सिलेबस शासन के द्वारा जारी किया जाना चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूँ, स्कूल को क्या अधिकार है कि वो सिलेबस जारी करे कि हम स्कूल में क्या पढ़ाएंगे क्या नहीं पढ़ाएंगे। सीबीएसई तय करे, एमपी बोर्ड तय करे, आईसीएसई तय करे कि हम एक ही सिलेबस पूरे Madhya Pradesh में पढ़ाएंगे। शिक्षा माफिया स्कूल संचालकों के साथ में साठगांठ कर लेते हैं, कमीशन तय कर लेते हैं और हर साल कहीं ना कहीं सिलेबस को चेंज कर देते हैं। एक टी शर्ट का कलर चेंज करके हर साल ड्रेस खरीदने का दबाव बनाया जाता है, तो इसमें कमीशन खोरी स्पष्ट रूप से दिख रही है। राजधानी में आपने जो कार्रवाई की वो ठोस कार्रवाई नहीं है। अगर वो ठोस कार्रवाई होती तो शिक्षा माफियाओं के हौसले पस्त होते, अभिभावकों को राहत मिलती। आज अभिभावक परेशान है, कहीं ना कहीं स्कूल जैसी शिक्षा के लिए जितनी मोटी फीस आज आम आदमी चुका रहा है, उतने में तो मैं समझता हूँ पहले के जमाने में ग्रेजुएशन हुआ करती थी, कांग्रेस के शासनकाल में उतनी जितनी फीस आज एक साल एक क्लास में बच्चे की भरनी पड़ रही है, उतने में तो पूरा स्कूलिंग कंप्लीट हो जाती थी। तो निश्चित ही जिस तरीके से स्कूली शिक्षा का व्यवसायीकरण होता जा रहा है उस पर अंकुश लगाने की आवश्यकता है और नियम है, नियमों का पालन करने की आवश्यकता है।
जी
सरकार जिस तरीके से शिक्षा माफियाओं के इशारे पे नियमों का पालन करने में यहाँ पे जिस तरीके
अपर्णा जी जवाब देना
ठीक है, आ रही हूँ मिलन जी,
से विफल साबित हो रही है, आप आप इसमें नियमों को कड़ाई से अगर पालन करेंगे तो जिस तरीके
चाहूँगा। अपर्णा जी देखिए,
आ रही हूँ, आ रही हूँ,
से कमीशन खोरी है वो कमीशन खोरी रुकेगी।
ठीक है,
आज ड्रेस में कमीशन है, किताब में कमीशन है, तो इस कमीशन खोरी पे अंकुश लगाने की आवश्यकता है, क्योंकि अरबों रुपए का, अरबों रुपए का रैकेट है ये।
हर चीज में कमीशन खोरी का ही चक्कर चल रहा है ना। मिलन जी कुछ कहना चाह रहे हैं जी?
अपर्णा जी देखिए, बहुत महत्वपूर्ण विषय है, इस पर राजनीति बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इसमें मैं सहमत हूँ, क्योंकि ये विषय जो है वो व्यक्ति निर्माण का है। <coughs> इसमें आपका हो हमारा हो सबका बच्चे और हम आप सब, जो हमारी शिक्षा पद्धति उससे ही हमारा निर्माण हुआ, उससे ही हमारा जीवन है। बहुत महत्वपूर्ण होता है शिक्षा का मंदिर, लेकिन शिक्षा के मंदिर में चंद उद्योगपति जो घुस कर आए और जो नहीं पोषित नहीं, आप राजनीति देखिए विवेक भाई, यदि आप राजनीति करेंगे तो मैं आपको उजागर कर दूंगा, आप राजनीति मत करिए, मुझे बोलने दीजिए।
तो ये पोषित कहाँ से हो रहे हैं, इनके पैर कहाँ से मजबूत हुए हैं? मिलन भाई, ये 20 सालों में आप ही की सरकार में, आप ही की सरकार में, आप इसमें भी आप कांग्रेस को दोषी ठहरा रहे हैं।
ये माफियाओं के साथ साठगांठ वाली
नहीं, इंटरप्ट मत कीजिए,
सरकार आपकी है, शिक्षा माफिया आपका है, किसकी, किसको, किसको कार्रवाई हुई, किस पे कार्रवाई हुई, किस पे कार्रवाई हुई?
सरकार नहीं है, ये माफियाओं की कमर तोड़ने वाली सरकार है। हमारी सरकार नहीं कार्रवाई की। आप किसी राज्य का नजीर बता दीजिए, आपकी ये सरकारें, आप तो शिक्षा की मैकाले को, आप मैकाले पद्धति की आड़ में जो इस देश की नींव को तोड़ रहे थे, संस्कृति को चोट पहुंचा रहे थे, हमारी
अरे भैया 20 साल में आप ही की सरकार में ये पोषित हुए। शिक्षा माफियाओं की जो जड़ें मजबूत हुई है, Madhya Pradesh की शिक्षा व्यवस्था को पूरे देश भर में शर्मसार करने का काम
नहीं इंटरप्ट मत कीजिए,
सरकारों
बीजेपी ने किया है।
बोलने
ने भारतीय
आज बीजेपी
दीजिए उन्हें।
संस्कृति को बढ़ाने का प्रयास किया, नई शिक्षा नीति लाए और कार्रवाई उज्जैन नहीं सब जगह होगी, चिंता मत करिए।
उज्जैन में क्या कार्रवाई हुई आप बताइए, उज्जैन में बताइए ना, उज्जैन में क्या कार्रवाई हुई है, इंदौर में क्या, कब होएगी, कब होएगी?
ये कांग्रेस के नेताओं के स्कूलों पर भी होगी, जो माफिया मजबूर है, जो आपने पोषित किए हैं, आपने ही ये माफियाओं को जन्मा है।
किताबें बिक गई, ड्रेस बिक गई, अब कार्रवाई होएगी, कब होएगी कार्रवाई? जब अभिभावकों को दबाव बना के बिकवा दिया गया, आदमी को चूस लिया गया, आम आदमी की कमर तोड़ दी गई, उसके बाद में आप कार्रवाई करेंगे, दिखावे की कार्रवाई करेंगे।
आज किसी को छोड़ा नहीं जाए। मोहन यादव जी की सरकार है, ये सख्ती के आधार पे होगी, एक एक व्यक्ति को न्याय दिया जाएगा।
करोड़ों रुपए शिक्षा माफियाओं ने कमा लिए, आप एक दो लाख रुपए की, एक दो लाख रुपए का जुर्माना लगा के आप कार्रवाई की बात कर रहे हैं, शर्म आनी चाहिए।
Madhya Pradesh के अभिभावक सुन ले, और ये सरकार उनके साथ खड़ी है और किसी के साथ लूट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जो jabalpur में हुआ वो हर जगह होगा, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा।
आपकी सरकार में शिक्षा माफियाओं ने आम आदमी का खून चूसा है।
ये कांग्रेसी ही रोते हुए दिखाई देंगे, ये कार्रवाई को रोकने का प्रयास
आज आम आदमी अपने परिवार के बच्चों को अच्छे स्कूलों में पढ़ाने से
ठीक है,
करेंगे,
कहीं ना कहीं
एक कमेंट, लास्ट
लेकिन इन बातों में
सोच रहे हैं।
कमेंट वंदना जी से। जी वंदना जी,
मत आइएगा, ये माफियाओं के साथ खड़े रहते हैं हमेशा, ये माफियाओं के साठगांठ करने
मिलन जी, आपकी सरकार है, आपकी जिम्मेदारी है, आपको जवाब देना पड़ेगा।
ठीक है, एक लास्ट
वाले
आप इस तरीके
कमेंट वंदना जी से। जी
राजनीतिक दल हैं,
से।
इतना ही समय मेरे पास। वंदना जी।
बार बार उजागर हुआ है।
देखिए देखिए सिलेबस तो बदल रहा है, भारतीयता नैतिक मूल्यों पर आधारित, भारतीय बोध स्वबोध को आधारित हमें नैतिक मूल्यों से जोड़ने वाला हमारा सिलेबस चल रहा है। मैकाले की शिक्षा पद्धति हमारे किसी काम की नहीं है, तो उसमें तो परिवर्तन होना ही है, पूरे देश में पद्धति लागू होने वाली है। तो हमें केवल इन पर रोक लगाना चाहिए कि जो स्कूल स्वयं की पुस्तकें चला रहे हैं, हमें लगता है कि वो पुस्तकें जो देते हैं वो अतिरिक्त पुस्तकें सिलेबस के अलावा है, इन पर तो प्रतिबंध जरूरी है।
जी, बस्ते का बोझ ही बढ़ रहा है, परिवार पर आर्थिक बोझ ही पड़ रहा है।
प्रतिवर्ष अगर गणवेश बदल रहे हैं तो इन पर भी प्रतिबंध।
बड़ी बात यह, सरकार अपनी पीठ थपथपा रही है कि दो जो, दो जिलों में कार्रवाई हुई है, लेकिन बाकी जिलों में कब कार्रवाई होगी?
बस्ते का बोझ बढ़ा उसको, जबकि बस्ते सरकार की ओर से, बिल्कुल सरकार की ओर से बस्ते के बोझ पर नियंत्रण है, तो बस्ते को कम करना है।
और यहाँ पर सरकार का कहना है कि कार्रवाई हमने की है, आगे भी होती रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी के चर्चा में शामिल होने के लिए। कार्रवाई होनी चाहिए, परिवारों को राहत मिलनी चाहिए और हर बच्चे को शिक्षा का अधिकार मिले, ये सरकारों को, प्रतिनिधियों को सुनिश्चित करना चाहिए। खबरों के लिए आप देखते रहिए News18 Madhya Pradesh Chattisgarh.